असलाम अलीकूम डियर स्टुडेंट्स मेरा नाम है तैमूर परवेश और अब हम आर्टोकेट सेवल और और और्किटेक्चर के ओपर डिस्कस करेंगे कि आर्टोकेट 2015 सेवल और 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 इस पर किस तरह काम किया जाते हैं तो स्टुडेंट्स इससे पहले हमने आर्टोकेट मेकैनिकल 2015 के ओपर डिस्कस किया था और आर्टोकेट 2015 की टिटोरियल भी आपने देखे होंगे और उमीद है कि आपको अच्छे भी लगए होंगे आपने उन पर काम भी किया होगा और आपको वो प्रोफेशनल तोर पर आपकेट मेकैनिकल के ओपर आप ड्रॉफ्टेंग्स और आपने मेकैनिकल स्ट्रेक्चर मेकैनिकल मॉडलिंग गरा ड्रॉफ करने सीख लिए होंगे और आप खुद भी कोई भी आपे पास ऑब्जेक्ट सामने है तो आप उसे आपकेट के ओपर बना सकते होंगे थेड़ी मॉडलिंग कर सकते होंगे तो अब हम आपकेट सेवल और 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 अर्खिटेक्चर के ओपर डिसकस करते हैं तो आपकेट के बारे में तो आपको पता चल गया होगा कि आपकेट है क्या आपकेट पर काम किस तरह करते हैं क्योंकि हम आपकेट धारे में क्योंकिस सेवल और अर्खिटेक्चर कर देर हैं क्यार्ण या तो सेवल मीं अब तो आपको हैटमे केट इस यह दो की आपको मैं बताया था क्यूँक्य इस में जो work spaces आपके modeling के लिए वह है सेवल और architecture drawings ये designs के लिए हैं तो आप उन में से जो modeling आ शो भी workunky workspace आप यूज़ करोगे चाहिए अगर mechanical का काम करना है तो mechanical के लिए वह वह लात करना है was इसके अलबा 3D bake से आटोगेट बेसिक भी है इसमें जो इसका वर्क स्पेस है उस पर भी आप काम करते है तो सेवल और मेकैनिकल में फर्क होता है कि सेवल थोड़ा से आपका सेवल में जो इसेंबली बनानी होती है अपर आपने जो डॉइंग बनानी है ये काम करना है तो वो सारी अप सॉलेटि इडिटिंग के अपर काम करते हूँ कम्प्रीड रेटिंग बनाते हैं और आपने जो भी डियो चीज बिनानी हो और सॉलि अपने काम करना होता है जबकि सेवल में हम सॉलिड भी करते हैं लेकिन सेवल में हम इतना ज्यादा हमार पास टॉफ काम नहीं होता है हम इतना ज्यादा टॉफ काम यहतने मुश्किल आपके आपके अब्जेक्स नहीं होते कि जो आप आर्टोगैट मेकैनिकल में बनाओगे आर्टोगैट सेवल जो ह तो हम AutoCAD Electrical के ओपर भी काम करेंगे लेकिन उसके बारे में भी आपको समझा देता हूँ कि AutoCAD Electrical जो है तो उसके अंदर सेंबल्स वह एरा complete बने वे होते हैं और अगर आपने अगर फर इसमपल आप Electrical पर काम करते हुए क्योंकि जो लोग Electrical Engineer है या फिर Electrical पर काम करते हैं उनको पता होगा कि अगर उसमें कोई circuit आपका सही नहीं बना हुआ तो वहां पर AutoCAD आपको इस चीज़ को बता देता है कि यहां पर circuit सही नहीं है या फिर आपने जो सेंबल होते हैं built-in सेंबल उसमें बने भी होते हैं आपको सेंबल बनाने की जुरूत नहीं पड़ती है लेकिन AutoCAD सेवल में आप सेवल के भी कुछ सेंबल होते हैं लेकिन इतने जाए सेंबल नहीं होते जबकि electrical की complete sample list होती है electrical AutoCAD में तो जब हम electrical AutoCAD पे काम करेंगे तो आपको सही समझा जाएगे तो AutoCAD के इस AutoCAD पे हम discuss करते हैं तो इससे पहले मैं AutoCAD के आपको बताऊंगा कि AutoCAD में installations के दुरान या फिर आप जब AutoCAD को download करेंगे करने वाजब आप install करेंगे तो इसमें आपने इसके जो system requirement है वो क्या क्या होनी चाहिए तब आपका AutoCAD जाके install होगा तो क्योंकि इससे पहले वाले जो मैं AutoCAD आपको बताया था या पर AutoCAD के लावा जो हमने काम किया था यह जो हमने AutoCAD के लावा जो है तो CorelDRA, Photoshop, N-Page, Office तो इन पे भी हमने काम किया था तो इसके लिए कुछ students ऐसे थे कि जिनके पास software इंस्टाल नहीं हो रहते क्योंकि उनके system P4, P3 थे, P3 से भी मतलब आपके P2 से थोड़ा सा upgrade थे तो उनमें ना तो उनके hardest में या पिर space नहीं होता था या पिर उनकी RAM में मसला होता था इस वर सो install नहीं हो सकते थे तो इसलिए मैंने AutoCAD में आपको ये lesson बनाने से पहले हैं मैंने सोच है कि मैं इसके आपको बता दूँ कि इसमें system requirement क्या क्या होती है तो अपने lesson तरफ चलते हैं तो पहले हम system requirement देखते है system requirement क्या है तो उसके रिए मैं next slide में आतो हूँ तो system requirement जो है आपको आस AutoCAD की वो क्या है तो AutoCAD 64-bit और 32-bit पे भी आप काम कर सकते हैं 64-bit या 32-bit जो भी है उसके लिए आपस Windows 7, Windows 8, Windows 8.1, Professional या Enterprise होनी मस्ट है Windows XP पे काम नहीं होगा CPU जो आपका है वो AMD 64 का होना चाहिए 64 with SSE2 Technology का होना चाहिए ये SSE2 Technology जो है ये आपकी Generations है जो क्या पर प्रोसेसर की Generations है तो प्रोसेसर दो टैप्स की होता है एक AMD कंपनी का होता है दो कंपनी जो प्रोसेसर डिजाइन करते हैं AMD कंपनी योजो एक Intel होती है तो ये दोनों कंपनी डिजाइन करते हैं और अगर AMD के लाब आप पस Intel का प्रोसेसर है तो क्योंकि सबसे ज्यादा Intel का प्रोसेसर यूज़ के जाते हैं Intel का अगर प्रोसेसर है तो वह आपका Pentium 4 से upgrade होना चाहिए मेन आपका सिस्टम है वह SSE2 Technology का होना चाहिए और मेन आपका dual core, core to do या इससे up होना चाहिए आपका सिस्टम Memories की 4GB RAM होनी चाहिए minimum RAM जो आपके पास memory होनी चाहिए वह 4GB होनी चाहिए और recommended जो है वह 8GP है मेन अगर आपका 8GP हो तो best है क्योंकि आपका जितना भी काम होता है उसके लिए आपके RAM आपने जो भी जितना भी काम करना होता है चाहिए आपने single user, multi user है single user है या फिर आपने एक वक में काफसरे काम करना है rendering भी करना है, downloading भी करना है तो उसकी वज़ए से आप memory अगर अच्छी रखे आपके RAM अगर अच्छी होता है तो उसके काम असानी से हो जाता है आपका सिस्टम हैंग नहीं होता है क्योंकि आपका data जितना भी आपकी काम कर रहे होते हैं मैंने आपने एक project बना रहे होते हैं तो उसका जो store हो रहा होता है तो वो आपकी RAM के अदर store हो रहा है तो RAM का साइज कम है तो उसमें वो store तो हो रहा होगा लेकिन वो जिएelines देशलो हो जाएगी आपका system और और तो जो data आपका होता है वो store जो हो रहा हो रहा हो वो RAM के अदर हो रहा है ज्यों ही आपके switch off होता है तो वो RAM से हटके आपका system, आपका hard disk में data save हो जाता है. तो इसलिए जब आप काम कर रहे होते हो, processing जब आप कर रहे होते हो, या फिर अपने कोई भी जब काम कर रहे होते हो, रेंडरिंग जारा कर रहे होते हो, तो वो data RAM में save हो रहे होते है, RAM उसको access कर रहे होते है, RAM उसके लब आपका जो graphic card होना चाहिए, मीन आपका आपका आप चाहते हो, आपने अगर 3D models बनाए हैं, आप उससे render कर रहे हो, आपने उसकी resolution आप चाहते हो अच्छी हो, तो अच्छी resolutions के लिए आपके पास जो card होना चाहिए, graphic card, तो वो आप का होना चाहिए, 1280 by 10, 24 pixels का होना चाहिए, या फिर 1600 और 1200 pixels का होना चाहिए, जो कि इसके अच्छे color होंगे, hard disk का space जो है, वो आपका installation के दुरान 8GP होना चाहिए, 8GP hard disk space होना चाहिए, free होनी चाहिए hard disk, और 8GP installation और downloading दोनों के time अबबस तक्रीबन इतना space होना चाहिए, और उसके लावा 4GP space आपके programs, files के लिए भी होना चाहिए, must है, Pointing device में mouse आपके पास, media, browsers तो यह आप इस system में होते हैं, browser आपका internet explore तो चाहिए, आप Windows XP करें, Windows 7 करें, 8 करें, 8.1 करें, तो उसमें internet explore जरूर होते हैं, हाँ, .NET framework जो है यह आपके important है, तो .NET framework 4.5 होनी must है, अगर यह 4.5 नहीं है और आप जब downloading के बाद आप installation कर रहे हो, तो installation करते हुए अगर आपके पास internet connect है, तो आप से यह कहेगा, कि आप अगर आपके पास .NET framework का version जो है, वह old version है, आप उसे update करना चाहते हो, तो आपने उसे update करना है, तब आपके पास AutoCAD install होगा, otherwise यह error देदेगा, तो .NET framework अपस 4.5 होनी must है, उसके राब कुछ additional requirements हैं 3D modeling के लिए, अगर आप 3D modeling पे भी काम कर रहे हो, तो हम कुछ 3D modeling के structure दो draw करेंगे, लेकिन हम उसे render वगारा camera animations वगारा कम देंगे, क्योंकि वह AutoCAD में इतना खास काम नहीं होता, उसके लिए 3D studio max या Maya पे हम काम करते हैं, तो 3D studio max और Maya भी आप पास AutoDesk के software हैं, जो कि बहुत advanced software है, animations या पिर आपके camera जोर, आपने, for example, material apply करना है, camera जोरा लगाना है, या पिर आपने rendering करनी है, modeling को जोरा करनी है, तो उसके लिए 3D max या Maya को यूज करते हैं, dispatch जो आपके 9GP होना चाहिए, available होना चाहिए, dispatch installation के दुरान, तो यह थी इसकी additional requirements और system requirements आपके AutoCAD के, अब चलते हैं, जी AutoCAD, तो AutoCAD होता है क्या है, AutoCAD बिसिकली दो लफज मिलके बना है, Auto and CAD से, Auto का मतलब होता है, Automatic और CAD होती है, computer added drafting, या पिर इसको computer added design, या पिर computer added drawings भी कहा जाता है, तो मिन आप computer के तुरू जब आप कोई काम करते हो, कोई drafting बनाते हो, drawing ये design बनाते हो, तो आप उसको CAD कहोगे, और वो CAD जो आप automatically, आपने सिर्फ unit set करके अपने काम करना है, तो वो आपका automatic computer added design हो जाएगा, इसको लिए डौफटिंग जो होती है, drafting होती है, जब आप कोई भी काम करते हो, किसी भी specific matching unit के थूरू, या या पिर आपने कोई भी काम करना है, approximate length के थूरू, मिन अगर आप कोई काम कर रहे हो, या पिर कोई प्रोजेक्ट, कोई jobs बना रहे हो, कोई projects बना रहे हो, तो उसम में देने हैं तो ड्रॉफ्टिंग आप अगर कर रहे हो तो उसमें आप स्पेसिफिक मेरी यूनिट के तुरू आप काम करोगे चाहे वो संटीमीटर में आप काम कर रहे हो उसके लाव आप इंचिस में काम कर रहे हो उसके लिए आप पस ड्रॉफ्टिंग होनी मस्त है और उस specific measuring unit के तुरू काम करते हैं approximately length के ओपर काम नहीं करते हैं तो drafting होता है क्या है तो drafting का यहाँ पर क्या कह रहा है कि drafting क्या होता है तो कहता है कि drafting is a term used to refer to the systematic representations and dimensional specification of mechanical and architecture structures drafting is one of the key components involved for those that study architectures तो drafting कैसी चीज़े के बारे में study करते हैं और अपने प्रोजेक्ट बनाते हैं और जो भी काम वो कर रहे होते हैं specific आप कोई चीज जो ड्रॉक कर रहे होते हैं तो तो drafting बेसिक चीज होती है आपने कोई भी project बिनाना है तो प्रोजेक्ट बनाने से पहले आपने site का विजट करना है कौन सी site के ओपर आपने काम करना है में आपने कोई घर बनाना है तो उसके लिए आप उस जगह देखेंगे जगह देखने के बाद उसमें आप रफ सी आप drafting खुद से हाथ से बनाएंगे फिर computer के उपर आप उस drafting को सही तरह से अपने complete आप लिंट होए रदे के आपने बनानी है बनाने के बाद उसको फिर पहले आपने उसके टोडी में सारा design करना है अब दॉफ्टिंग उसके बनानी है दॉफ्टिंग बाद उसके 3D models बनाने है उसके front elevations बनाना है side elevations बनाने है तो यह सारे काम drafting के बाद ही आप करते हैं तो आटोकट सेवर में हम यही काम करेंगे सारे के सारे हमने simple टोडी ड्राइंग भी बनानी है drafting भी करना है mean drafting भी 3D models भी create करना है front elevations बनाने stairs बनानी है bridge बनाने है तो हम सारा professional काम इस पर करेंगे उसके लावा यहां पर कहते है कि whenever we draw any object by the help of approximate length then we are creating drafting कि जब भी हम कोई काम या कोई भी चीज़ बनाते हैं एक approximate length के थुरू यहां पर approximate length लिखा हुआ है लेकिन इसके लावा अगर आप specific majoring unit के थुरू भी अगर बनाते हो तो वह drafting होती है तो drafting की जो types होती है तो normal drafting की two types है map and ranks map and ranks में फर्क क्या होता है उसके अपर discuss करते है तो map जो होता है वो होता है जी अब जब भी कोई काम या कोई चीज़ बनाते हो एक approximate length पर जब आप काम कोई बनाते हो तो इसको map कहते हो for example map of world जिससे दुनिया का नक्षए और दुनिया का यह सारा नक्षए बनाया गया था जिस time drafting का time नहीं था दोड़ नहीं था तो उस time यह अंदाजी के मताबिक बहता हो उसके बाद इसका नक्षए अब तो इसका तनक्रीबन हर चीज़ के बारे में आपका data भी साग है कि आपका data complete कि इसका कितना रखबा है इस एरी का कितना तो इसका थोड़ा हो गया लेकिन यह भी अंदाजी के मताबिक क्योंकि हमें नहीं पता कि समंदर का कितना ज्यादा समंदर फैरा हुए हम तो percentage में बता रहे होते हैं लेकिन समझे कि यहां पर इसमें कुछ एरी यह कुछ जगर जिए वह अंदाजी के मताबिक है और कुछ पर कंप्लीट आपका स्पेसिफिक मेरिंग यूनिट के थरू भी काम किया हुए तो यह थी मैं फर इसमपल मैप अफ वर्ट यह यह भी आपका अप्रॉक्सिमेटली इस पर काम किया है लें ती भी है मैप के बादे ड्राइंग तो ड्राइंग होती है विनेवर वी ड्राइ कि कि जब भी आपको काम बनाती है कोई बनाती है तो वो आपका ड्राइंग होती है जैसे विल ने सामने नजर भी ओंदीे मिद्द ड्राइंग है जो übrigens यह होता है तो अर्टोगर्स का पहले भी तकरीब आपको क्म्पीट पता चलगे क्या हो क्यों डेक्प होता है क्या है तो एक Ortodix company है उसका aftware है और उसके राबा artwork software application that is used for drafting engineering design क्या तो के एक ऐसा software होता है जो engineering या फिर drafting designs के लिए जाते है the CAD is the term can stand for either computer added design और computer added drafting तो जो CAD की term उचन कि की किई के add up a computer computer edit drawing या पिर computer edit drafting भी CAD को कहा जाता है and is used to assist architect and engineer to draw 2D or 3D drawings or models तो AutoCAD के ओपर जो engineers या फिर architect engineer हो गए है जो भी engineer जाए mechanical है electrical है civil है कोई भी engineer है तो वो AutoCAD के ओपर ही काम करके आपके अब electrical engineer है तो वो अगर आपने फर इसंपल उसने कोई project बनाना है कोई drawings बनाने एक home बना घर बना वह है तो उस घर में जो वाइरेंग्स के बारे बताना है कि कहां पर कौन सा point है कहां पर कौन सा point है तो वो भी AutoCAD के ओपर काम करेगा mechanical structure draw हो रहा है तो वो भी AutoCAD के ओपर रहा होगा और गाड़ी फर इसंपल गाड़ियों जो बनी विए AutoCAD से पहले जब AutoCAD नहीं था उससे पहले लोग जो थे वो रफ काम करते थे वह में अपने पास page पे वह drafting करते थे और वह भी बहुत जबर्दस drafting करते थे तक्रीवन तो अब AutoCAD है तो AutoCAD एक latest software है latest इस चीज़ है technology है तो इसके ओपर भी बहुत ज़्यदा असानी होगे काम करने में आप असानी से इस पर काम कर सकते हैं और इसके तुरू आप ड्राइंग्स 2D ड्राइंग्स या फिर 3D ड्राइंग्स भी बिना सकते हैं रेबन इंटरफेस जो है तो वो है workspace तो workspace आपके जो होते हैं AutoCAD में इस AutoCAD 2015 में जो सबसे main important चीज़ है वो इसके workspace है तो इनी workspace के ओपर हम जो काम करते हैं जिससरे हमने drafting करनी है तो drafting के लिए drafting innovations workspace है modeling के लिए 3D modeling है और 3D basics इसके इलावा भी आप workspace बना सकते हैं तो यह workspace बहुत important है आपने अगर modeling करने 3D modeling तो 3D modeling के लिए आप सिर्फ 3D modeling का workspace यूज़ करेंगे तो main workspace यहाँ पर दो हैं 3D modeling और drafting innovations इनके उपर हम काम करेंगे 3D modeling जो होता है इसका 3D modeling जो workspace होता है तो 3D modeling workspace आपके simple 3D पर काम करने के लिए 3D के आपने structure डॉड करने या फिर आपने फ़रीजंब अब mechanical structure डॉड करने तो इसके लिए 3D modeling को use करते हैं 3D modeling में हम mesh modeling हो गया, surface modeling हो गी है या फिर solid editing हो गी है और इसके रावब भी 3D work सारे के साथ इसके हम करते हैं और solid work के ओपर हम 3D modeling का use करते हैं यह हमने जब 3D काम करना उसके लिए हम use करेंगे और जो आपका drafting inventions जो होता है यह आपका 2D drawings बनाने के लिए काम आता है और 2D drawings जितनी भी आप बनाते होएँ, roof onion का 3D नहीं ही होiqué 3D modeling पर आपने काम करना है तो यह drafting inventions पर स्पेस जए है इसपे भी ब्हुंत करेंगे तो AutoCAD में पहले जो tools होंगे सारे के सारे वो डॉफ्टिंग के होंगे उसके बाद आपके जो टूल्स होंगे वो 3D मॉडलिंग के उसके बाद हम अपना सेवल के काम कम्प्लीट करेंगे और नेक्स्ट जॉप का इंटरफेस है सेवल होम ट्राइंग्स है आपके पास तो यह देख सकते हैं आपके पास यह 2D ट्राइंग है ग्राउंड फ्लोर बना हुए यहाँ पर तो हम यह बनाएंगे इसके उपर काम करेंगे एक और मॉडल आपको सामने नजर आ रहा होगा तो इसमें मरला भी बताया हुआ है कि कितने मरले पर यह मकान बना हुए इसमें स्पेसिफिक मेरिंग यूनिट के थूँ देखें कम्पलीट इसमें डेटेल दी भी है देख सकते हैं अब वही मकान जो है वही चीज जो है वह 3D मॉडल में कर्वर्ट हो गया है 3D मॉडलिंग आपको सामने नजर आ रहे होगी तो यह 3D में हमने कर्वर्ट किया उसको और अब 3D में कर्वर्ट तो कर लिया लेकिन 3D के अंदर भी अगर आपने फर इजम्पल कोई सेंपली आपने फर इजम्पल उसके अंदर फर निचर लगाना है तो आप फर निचर लगा सकते हैं तो वह देख सकते हैं हमने complete furniture भी लगा के आपको बता दी किसके अंदर क्या क्या चीज़ें और किस तरह complete आपको rooms, bedrooms, कहां प्याए, kitchens तो इस सारी चीज़े भी बना के बता दी उसको पर फ्रंट टेलिविशन भी देखने हैं तो फ्रंट टेलिविशन आपको सामने नजर आ रहा है यह भी 3D modeling में हमने किये और यह थर्ज़े हमारे पर आर्टो कैट सेवर या फिर आर्टो कैट आर्किटेक्ट्चर बिसको कह सकते हैं तो स्टुएंट्स उमीद करते हूं आपको इस लेसन के समझ आई होगी और आपको आर्टो कैट के बारे में complete introduction मिलगा होगा कि आर्टो कैट है क्या और इस पे काम कैसा कैसे किया जाएगा और किस तरह हम काम करते हैं तो इंशालला आर्टो कैट के ओपर complete जो आपकी आर्टो कैट की 2D ड्राइंग्स, 3D ड्राइंग्स, 3D मॉड्लिंग्स, assemblies उसके लावा आपने 3D में जो front television और उसके लावा foundation गारा ये complete details से आपको समझाऊंगा और आपको इंशालला complete आपको आर्टो कैट पर असानी से काम आप कर सकेंगे, आपके सामने अगर कोई भी चीज पढ़ी विया तो आप उसे अपने आर्टो कैट में ड्राइंग्स कर सकेंगे और उसके लावा material अप्लाय करना भी आपको सीख़ोंगा और इसके लावा आप आपने अगर material के लावा आपने रेंडरिंग्स करना है, आपने camera या अपने camera का function ही होता है कि आपके जो complete आपका आर्टो कैट तो हो गया, लेकिन आपने आपने आर्टो कैट के पूरा 3D building हमने ड्राव कर ली, 3D building ड्राव करने के बाद इसके अंदर क्या-क्या लगा है, व पदा आर्टो कैट आर्टो करने आर्टो के लाव थारिंग्स.